हर्दोई जिले के लोक सभा चुनाव में इस बार ना सिर्फ प्रतियाशियों और जन प्रतिनीदियों के कद का पता चलेगा बलकि तीनों प्रमुग दलों के जलाध्यक्षों की भी कसोटी होगी भाचपा ने 30 साल सितम्बर में तो सपा और बसपा ने हाल ही में जलाध्यक्ष बदले हैं ऐसे में चुनाव का परिणाम तीनों ही पार्टियों के जलाध्यक्षों का भविश्य भी दै करेगा बदले दौर में विश्व के सबसे बड़े राजनितिक दल होने का दावा करने वाली भाजपा के जलाध्यक्ष अजीद सिंग बबन है पिछले लोकसभा चुनाव में पार्टी के जला महमंत्री रहे अजीद सिंग को 15 सितंबर 2023 को भाजपा का जलाध्यक्ष बनाया गया था वो पहली बार जलाध्यक्ष बने हैं और उनके कारिकाल में ये पहला चुनाव है जाहिर सी बात है कि उनके संग्ठन कोशल की परिक्षा भी इस चुनाव में होगी हाला कि अजीद सिंग बबन को संग्ठन में काम करने का लंबा अनुभाव है सपने बीती मार्च में ही जल जलाध्यक्ष बदला है पाटी के वरिष्ट नेता शराफत अली को जलाध्यक्ष बनाया गया है शराफत अली चौथी बार जलाध्यक्ष बने हैं उन्हें ना सिर्फ संग्ठन का बलकि चुनावी राजनीती का भी लंबा अनुभव है पिछले दो लोग सभचुनावों से हरदोई में हार रही सपा को जिताने की महत्पूर्ण जिम्मधारी उनके हवाले की गई है वो कारेकरताओं को एक जुट नए सिरे से चुनावी रणनेती बना कर काम भी कर रहे हैं लेकिन कहीं न कहीं चुनाव परणाम ही उनका भविश्यत आ करेंगे बसपा ने बीते सौंबार की राथ ही लोग सभचुनाव की तैयारियों के भी जलाध्यक्ष बदला है सवायज पूरवःधानसबशित्र के बसपा ध्यक्ष राजेश्वर सिंग कुष्यवा को पार्टी का नया जलाध्यक्ष बनाया गया राजेश्वर सिंग को भी बसपा के कनर कारीकर्टा माना ज़ाता है वो दो दशक तक गराम प्रदान भी रहे हैं संग्ठन के विभिन पदों पर काम कर चुके राजश्वर कुष्वा को और चुनाव की वक्त पार्टी ने जिम्मदारी सौपी है फिलहाल तो बस्पा का प्रत्याशी तैक करना ही सबसे बड़ी चुनाव में बस्पा का प्रदर्शन कहीं ना कहीं राजेश्वर का भविशे भी तैक करेगा